नमस्ते दोस्तों, सुनते हैं शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा रचित उपन्यास चरित्रहीन का तीसवां भाग। दोस्तों, उनतीसवां भाग मैंने अंतिम भाग करके पोस्ट किया था, लेकिन आप लोगों में बहुत सारे लोगों ने ऐसा लिखा कि वो कहानी पूरी नहीं है, अधूरी लग रही है। तो मैंने भी उसे खोजा और अब आगे की कहानी मुझे मिल चुकी है तो उनतीसवां भाग को अंतिम भाग नहीं कंसीडर करें। और मुझे करेक्ट करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो आगे बढ़ने के पहले सुनते हैं उनतीसवें भाग की कहानी संक्षिप्त में। जहाज़ पर किरणमयी दिवाकर को समझाने का प्रयत्न करती है कि उसे प्यार करके उसने कोई अन्याय नहीं किया है, लेकिन दिवाकर ग्लानि से भरा हुआ है, उसे यह पवित्र नहीं लगता। तब किरणमयी उससे कहती है कि तुम लौट जाओ, पैर पकड़कर माफ़ी मांगने से उपेन दादा तुम्हें माफ़ कर देंगे और तुम मर्द हो, समाज भी तुम्हें एक न एक दिन माफ़ कर देगा। पर दिवाकर किरणमयी को अकेले छोड़कर लौटना नहीं चाहता और अब दिवाकर और किरणमयी दोनों साथ रहना चाहते हैं। अब सुनते हैं आगे की कहानी। इसी तरह इस शिक्षा और इस गृहस्थी के बीच किरणमयी सयानी हुई है। आज उसे एक एक करके सारी बातें याद आने लगी। इस तरह उसके सोचने की धारा जब वर्तमान दुख को बहुत पीछे छोड़कर लांघ कर बीते हुए दिनों के अथाह अतल दुख सागर में डूबकर गोते खाकर मर रही थी, इसी समय कहीं से दिवाकर सूखा हुआ चेहरा लिए केबिन के भीतर आया। उसे देखते ही किरणमयी के दुस्वप्न की खुमारी पल भर में ही दूर हो गई। उसने अपने चेहरे को स्नेह हास्य से उज्जवल करके तिरस्कार के स्वर में कहा, मामला क्या है? बताओ तो लल्ला, इस तरह क्यों घूमते फिरते हो? खाना पीना कुछ ना होगा? अच्छे लड़के हो भाई। उसके कंठ स्वर से इतने दिनों के बाद दिवाकर एकदम चौंक पड़ा। अकस्मात जान पड़ा जैसे कितने ही सैकड़ों हज़ारों वर्ष बीत गए, भाभी का यह कंठ स्वर उसने नहीं सुना। उस स्वर में विद्वेष या विद्रूप की ज्वाला न थी। वह यथार्थ ही स्नेह की वेदना से कोमल था। मनुष्य के कान उसके बारे में कभी गलत नहीं कह सकते। दिवाकर अभिभूत की तरह चुपचाप उसकी ओर ताकता रहा। किरणमयी ने मुस्कुराकर कहा, सवेरे से अब तक कहाँ थे? जरा सुनो तो। दिवाकर ने धीरे से कहा, नीचे के खंड में। किरणमयी ने कहा, नीचे? इतनी देर नीचे क्यों बैठे रहे? एक बार ऊपर आकर मुँह में कुछ डालकर पानी पी जाने की फुर्सत भी न मिली। जवाब में दिवाकर केवल एक टक ताकता ही रहा, मुँह से एक शब्द भी न निकला। किरणमयी ने फिर पूछा, नीचे क्या कर रहे थे? उसके मुख पर बड़ी बहन की सी वही निर्मल स्नेह की हँसी थी। कंठ में स्नेह प्यार का वैसा ही उलाहना था, जो कलकत्ते में पहले उसी से पाकर दिवाकर कृतार्थ हो गया था। आनंद के मारे उसकी आँखों में आँसू भर आए। उसने किसी प्रकार अपने आंसुओं को रोक कर कहा, भाभी, नीचे एक बंगाली अपनी स्त्री को साथ लिए अराकान जा रहा है। उनका वहाँ मकान भी है।
किरणमयी ने कहा, क्या कहते हो लल्ला? दिवाकर ने कहा, मैं सच कहता हूँ भाभी, वे लोग बड़े अच्छे आदमी हैं। किरणमयी उसकी बात के बीच में ही बोल उठी तो ऐसी अवस्था में हम उन लोगों के मकान में जाकर ठहर सकते हैं? तुम उनकी स्त्री के साथ मेरा परिचय करवा सकते हो? दिवाकर ने प्रसन्न होकर कहा, क्यों ना करा सकता हूँ? मकान वाली कह रही थी तुम्हारे साथ एक बार। किरणमयी ने आश्चर्य से पूछा, मकान वाली कौन है लल्ला? दिवाकर ने कामिनी का संक्षिप्त परिचय देकर कहा, हरीश बाबू इसी नाम से उसकी स्त्री को पुकारते हैं, उनका अपना एक मकान भी तो है। सुनकर किरणमयी मौन हो रही, क्योंकि मकान वाले शब्द इसके पूर्व कलकत्ता में नौकरानियों के मुँह से जिन मकान वालियों के लिए उसने सुना था, उनमें से कोई भी भले घर की गृहिणी नहीं थी। इसलिए दिवाकर जब उनको अपने साथ यहाँ लाने के लिए तैयार हुआ तो उस समय किरणमयी ने तनिक हंसकर स्निग्ध स्वर से कहा, वे लोग अच्छे आदमी तो है ना लल्ला? दिवाकर उसी क्षण गर्दन हिलाकर आवेग के साथ बोला, बहुत ही अच्छे आदमी हैं वे लोग भाभी, एक बार बातचीत करने से। किरणमयी ने कहा तो आज रहने दो ना, किसी दूसरे दिन? दिवाकर सिर हिलाकर बोला, नहीं भाभी, मैं तुम्हारे पैरों पड़ता हूँ, वह इसी समय यहाँ आना चाहती है, जबकि उनके ही मकान में जाकर ठहरना पड़ेगा, तब जाऊँ भाभी बुलाने? यह कहकर दिवाकर अत्यंत अधीर होकर उठ खड़ा हुआ और साथ ही उसके नेत्रों और कंठ स्वर से छोटे भाई का स्नेह भरा हट निकलकर मानो किरणमयी की भूल को गर्म शूल की तरह बनाकर उसके हृदय में बिंध गया। एकाएक प्रबल शोक भरी लंबी सांस उसके गले तक उमड़ उठी और निकलते हुए आँसू को छिपाने के लिए किरणमयी ने किसी प्रकार कहा अच्छा तो जाओ। यह बात सच है कि किसी अपरिचित स्थान को जाने के मार्ग में कोई मित्र या साथी मिल जाए तो यह सौभाग्य की ही बात मानी जाती है। अंत में यही विचार करके संभवतः उसने दिवाकर के व्यग्र अनुरोध को स्वीकार किया था। लेकिन जब वह सचमुच ही उसे बुलाने के लिए जल्दी बाहर चला गया तो उस समय अपनी अवस्था स्मरण करके किरणमयी को बड़ी लज्जा जान पड़ने लगी। जो आकर उपस्थित होगी वह बंगाली औरत है। उम्र बड़ी हो चुकी होगी। कौन जाने उसके नेत्रों को धोखा देना संभव होगा या नहीं। दिवाकर की आयु के साथ उसकी आयु की तुलना करने से बंगाली समाज की दृष्टि में अच्छी न जचेगी। केवल इसी बात का विचार करके किरणमयी लज्जा से संकुचित हो उठी। थोड़ी ही देर बाद दिवाकर के पीछे पीछे मकान वाली आ पहुँची। उसकी ओर दृष्टिपात करने के साथ ही किरणमयी को पता चल गया कि यह भले घर की स्त्री नहीं है। जो स्त्रियाँ कलकत्ता में दासी वृत्ति करके जीवन निर्वाह करती हैं, यह उन्हीं में से एक है। उसकी छाती के ऊपर से एक बड़ा बोझ हट गया। हँसते हुए मुख से उसने कहा, आओ बैठो।
किरणमयी का रूप देखकर मकान वाली अभिभूत होकर खड़ी रही। बात को गले में आंचल डालकर उसने झुककर प्रणाम किया और दरवाजे के निकट बैठकर कहा, बाबू के मुँह से सुनकर मकान वाले ने कहा कि जाओ तो ब्राह्मणी है, उनको प्रणाम करके आओ। तो माँ जी, मंगो के देश में जा रही हो, लेकिन वहाँ ऐसा कोई भी मर्द या कोई भी औरत नहीं है जो मकान वाली के मकान में चूं तक भी करे। झाड़ू से मारकर उसका विष न झाड़ फेंकूँगी। यह कहकर झाड़ू के अभाव में मकान वाली ने केवल अपना हाथ ऊपर उठाकर दिखा दिया। उसके मुँह की ओर एकाएक दृष्टिपात करके मकान वाली बोल उठी, यह कैसी बात है बहू? तुमने अपना सिर ऐसा धो डाला है कि मांग में सिंदूर का तनिक भी चिन्ह नहीं। सिंदूरा जरा दे तो दो, मैं मांग में सिंदूर लगा दूँ। किरण में इसके लिए पहले से ही तैयार होकर बैठी थी। उसने बायां हाथ दिखाकर कहा, नहीं, सिर धोने से नहीं, मेरी मांग का सिंदूर एक साल से काली माई के पैरों से बंधा हुआ है। उस वर्ष बाबू के प्राणों की आशा नहीं थी ना, सिंदूर को बंधक रखकर ही अपनी सुहाग की चूड़ियों को बचा सकी हूँ। यह कहकर एक लंबी सांस खींचकर उसने दिवाकर की ओर कनखियों से देखा। उसका मुख लज्जा और कुंठा से एकदम बदरंग हो गया था। ऐसी बात है, यह कहकर मकान वाली ने सहानुभूति प्रकट करके कहा, तो हमारे यहाँ अराकान में भी काली जी का मंदिर है। वहाँ पहुँचते ही पूजा चढ़ाकर सिंदूर बंधक से छुड़ा लेना बहू, नहीं तो लोग न जाने क्या सोचने लगेंगे। अराकान जैसी बुरी जगह तीनों लोकों में कहीं है क्या? केवल हमारे ही डर से वहाँ के लोग कुछ दबे दबे रहते हैं, नहीं तो। किरणमयी ने हंसकर कहा, इसी विषय पर तो बाबू के साथ आज दो दिनों से बातें चल रही है। वो तुम्हारी बहुत ही प्रशंसा कर रहे थे। अब तुम्हारे सामने मैं क्या कहूँ? जहाज़ पर चढ़ने के बाद से ही हम दोनों भय के मारे सूखे जा रहे हैं कि क्या होगा, यह तो भगवान ही है। बात पूरी भी न हो सकी। भय कैसा माँ जी? कहकर अभय प्रदान करके मकान वाली अपनी बड़ाई की झड़ी लगाने लगी और देखते देखते दोनों की घर गृहस्थी सुख दुख की कहानी इस प्रकार जम गई कि कोई भी यह नहीं कह सकता कि दस मिनट पहले तक दोनों में तनिक भी परिचय न था। निकट ही कुर्सी पर दिवाकर जो बैठा तो फिर उस पर से उठा नहीं। किरणमयी कितनी ही असत्य बातें कैसे निसंकोच और सहूलियत के साथ बेरोक टोक बोल सकती है, यह सुनते सुनते वह मानो हत चेतन की भांति स्तब्ध हो गया। इतनी देर बाद एकाएक होश में आकर वह ज्यों ही उठकर चलने को तैयार हुआ, त्यों ही किरणमयी बोल उठी, सारा दिन तो तुमने खाया नहीं, फिर बाहर जा रहे हो क्या? प्रत्युत्तर में दिवाकर ने जो बात कही वह सुनाई नहीं पड़ी, लेकिन समझ में आ गई। किरणमयी ने घबराकर कहा, नहीं नहीं, यह ना होगा। एक बार तुम बाहर चले जाओगे तो फिर शीघ्र ना आओगे, यह मैं जानती हूँ।
मकान वाली के मुँह की ओर देखकर हँसते हुए मुख से उसने कहा, सास ससुर नहीं है ना, ब्याह होने के बाद से मुझे सदा ही इसी बात का दुख रहता है। खिलाने पिलाने के लिए तो मानो मारपीट तक करनी पड़ती है। फिर तनिक मुस्कुराकर बोली, मैं ऐसी ही हूँ कि ज़ोर ज़बरदस्ती करके खिला पिला सकती हूँ। यदि कोई और स्त्री होती तो आँसू बहाते बहाते रोते रोते उसके दिन बीत जाते। घोर लज्जा से दिवाकर का सिर एकदम झुक गया। मकान वाली ने हंसकर कहा हाँ बाबू, क्या इसी तरह तुम दोनों विदेश में जाकर घर गृहस्थी चलाओगे? लेकिन मेरे मकान में यह ना होगा बाबू, मैं बहू को दुख न देने दूँगी, यह मैं कहे देती हूँ। किरणमयी के मुख की ओर देखकर वह एकाएक पूछ बैठी हाँ बहू, बाबू संभवतः तुमसे उम्र में बहुत बड़े नहीं हैं, समान ही उम्र के जान पड़ते हैं, ठीक है ना? किरणमयी उसी क्षण सिर हिलाकर बोली, कुलीन ब्राह्मण का घर ही तो है, मैं ही आयु में बड़ी न हुई, यही मेरा सौभाग्य है। हम दोनों एक ही उम्र के हैं। वैसाख में उनका जन्म हुआ था, मेरा जन्म आषाढ़ में हुआ था। सिर्फ़ दो ही महीने के तो बड़े हैं। बहुत से लोग तो मुझे ही आयु में बड़ी बताते हैं। यह कैसी लज्जा की बात है ना? यह कहकर किरणमयी मुँह बंद करके मुस्कुराने लगी। मकान वाली इस हँसी में सम्मिलित नहीं हुई, बल्कि गंभीर मुख से उसने कहा, कुलीन घर के लिए यह लज्जा की क्या बात है? सुनती हूँ दस वर्ष के वर के साथ पचास वर्ष की बुढ़िया का भी ब्याह हो जाता है। भले ही हो जाए, इसके लिए कोई बात नहीं। तुम वहाँ जाकर पूजा चढ़ाकर सिंदूर चूड़ी पहन लेना, नहीं तो सुहागिन की तरह नहीं जान पड़ती। अब मैं जाती हूँ, तुम लोग खाओ पियो, फिर संध्या के बाद आऊँगी। यह कहकर किरणमयी के पैरों की धूली सिर पर चढ़ाकर वह उठ खड़ी हुई। सतीश के एकांतवास की व्यवस्था यद्यपि आज भी वैसी ही है, लेकिन उसकी उस वैराग्य साधना की धारा इस बीच ठीक मार्ग से हटकर कितनी दूर चली गई है, यह बात जिस किसी ने दो महीने पूर्व उसे देखी है, उसकी दृष्टि में पड़ जाएगी। जो मनुष्य अपनी इच्छा से निर्वासन का दंड ग्रहण कर इस स्वजन शून्य स्थान में अकेले रहने के लिए आया है, उसका एकाएक वेशभूषा के प्रति अनुराग बढ़ जाने का क्या कारण है? और किस लिए पक्षियों के गान के बदले में उसके अपने गाने की पुस्तकें फिर पेटी के अंदर से निकल आ पड़ी हैं? और सारंगी, सितार, बांसुरी आदि बाजे क्यों अपने अपने अनादृत स्थानों को छोड़कर फिर पुराने मित्रों की भांति मेज के ऊपर आ जमा हुए हैं? और उसके मुख की वह मलिन छाया भी किस प्रकार सहसा तिरोहित हो गई है? यह सब सोचने की बातें हैं। वास्तव में दो तीन महीने के पूर्व के सतीश में और इस समय के सतीश में इतना अंतर हो गया है कि एकाएक उसको पहचानना भी कठिन हो गया है।
यद्यपि इस इतने बड़े अद्भुत परिवर्तन का कारण खोलकर न बताने से भी संभवतः काम चल सकता था, लेकिन केवल भय यही हो रहा है कि संथाल परगने की असाधारण आबो हवा अच्छी समझकर कितने ही नासमझ लोग उस पर दौड़ न पड़े। इसलिए इतना ही बता देना आवश्यक है कि यद्यपि किसी ओर से विवाह का प्रस्ताव अभी तक स्पष्ट रूप से नहीं उठाया गया है, फिर भी आत्मीय स्वजनों के निकट सतीश और सरोजिनी के मन की बात सुस्पष्ट हो जाने में कोई दोष भी नहीं था। सरोजिनी की माँ जगतारिणी का आग्रह भी इस विषय में सबसे प्रबल है। यह एक बात एक वर्ष पूर्व ही कलकत्ता में ज्ञात हो गई थी, लेकिन आग्रह व्याकुलता के अधिक होने के कारण ही संभवतः केवल जगतारिणी के मन में ही इस संशय की भी एक छाया पड़ी थी कि उनकी शिक्षाभिमानिनी कन्या पुराने समाज और संस्कारों को अच्छा न समझकर सतीश को ग्रहण करने को प्रस्तुत होगी या नहीं। अभी थोड़े दिन हुए वह अपने नैहर शांतिपुर गई है। जाते समय वह इस बात का संकेत कर गई है कि वहां से लौटते ही यह बात पक्की कर देगी। सवेरे सतीश बेले पर नया तार चढ़ा रहा था। उसी समय बिहारी के साथ एक भले आदमी आ गए। ज्योतिष के घर के मुनीम थे। जगतारिणी के साथ वह शांतिपुर गए थे, फिर उनके ही साथ लौट आए हैं। मुनीम ने नमस्कार करके कहा, माँ जी ने आपको निमंत्रण भेजा है, आपको भोजन वहीं करना पड़ेगा। खबर सुनकर सतीश की छाती मानो उछल पड़ी। उसने पूछा, वह कब लौटी? मुनीम ने कहा, आज तीन दिन हुए। प्रायः छह सात दिनों से सतीश उस ओर नहीं गया था। अपने संबंध की बात अत्यंत स्पष्ट हो जाने के बाद से ज्योतिष बाबू के घर जब तब आने जाने में उसे लज्जा जान पड़ती थी। उसने कहा, अच्छा आप माँ जी से कह दीजिएगा मैं दस ग्यारह बजे के अंदर ही आ जाऊंगा। जैसे आज्ञा, कहकर वह आदमी नमस्कार करके चला गया। सतीश को निमंत्रण भेजकर भी जगतारिणी भोजन का कोई उद्योग न करके निश्चिंत बैठी थी, क्योंकि उनकी धारणा थी कि सतीश संध्या के पहले न आएगा। अब मुनीम के मुंह से यह बात सुनकर वह घबरा गई और रुष्ट भी उठी। आज एकादशी थी, उनको अपने लिए किसी तैयारी की आवश्यकता नहीं थी और जो विधवा ब्राह्मणी उनके घर रसोई पकाती थी वह भी दो दिन से शांतिपुर में ही मलेरिया ज्वर से बीमार पड़ गई थी। बहुत ही झुंझलाकर उन्होंने मुनीम से कहा, तुम इस वक्त के लिए निमंत्रण क्यों दे आए? तुमको क्या तनिक भी बुद्धि नहीं है? मुनीम ने डरते डरते कहा, मैंने तो कही नहीं, उन्होंने स्वयं ही इस वक्त आने की बात कही थी। जगतारिणी ने तब क्रोध से कहा, तो तुम ही जाओ, देखो मछली कहाँ मिलती है, जाकर जल्दी खरीद लाओ।
आज सवेरे ही जिसलिए उनका मन बिगड़ गया था, उसका कारण था। सतीश के पास निमंत्रण भेजने के बाद ही उनको खबर मिली कि कल रात को सहसा शशांक मोहन फिर आ पहुँचे हैं। इस आदमी को उसके अंग्रेज़ी चाल ढाल के कारण वे किसी दिन अच्छी दृष्टि से नहीं देखती थी और विशेष रूप से जब से उन्होंने सुना था कि वह सरोजिनी से विवाह करना चाहता है, तभी से वह मनुष्य उनकी आँखों में शूल सा बन गया था। बीस दिन पूर्व जब वह किसी काम के बहाने कलकत्ता से यहाँ आया था, तब जगतारिणी ने उसे एक प्रकार से स्पष्ट रूप से कह दिया था कि उसकी कन्या के साथ उनका विवाह होना असंभव है। तो भी यह निर्लज्ज बिना सूचना दिए पुनः आ रहा है। सुनकर उनका चित्त संशय से कंटकित हो उठा। इसके अतिरिक्त यह खबर कुछ पहले उनको मिल गई होती तो संभवतः सतीश को निमंत्रण ही नहीं भेजती। किस लिए यह खबर ठीक समय पर उनको नहीं दी गई, इसके लिए ज्योतिष से लेकर घर के नौकर तक सब पर बिगड़ उठी थी। सरोजिनी बाहरी बैठक खाने से निकलकर किसी प्रकार माँ की दृष्टि से बचकर ऊपर चली जा रही थी। शशांक मोहन के आने की खबर भी वह नहीं जानती थी। लेकिन जगतारिणी ने उसका सिर से पैर तक क्षण भर निरीक्षण किया और क्रोध के स्वर में कहा, घूमना हो गया ना? अब जूता मोजा तो थोड़ी देर के लिए खोल डालो। सतीश आज यहाँ खाएगा। मैं स्वयं रसोई न पकाऊँगी तो तुम्हारे इस क्रिश्चियन घर का वह पानी तक भी स्पर्श न करेगा। आओ, घाघरे टांगरे को उतार कर मेरे रसोई घर में आ जाओ। बूढ़ी माँ की जरा सहायता करने से तुम्हारे ईसा मसीह रुष्ट न होंगे बेटी। माँ क्रोध में आने पर किस प्रकार आग की मूर्ति सी बन जाती थी और सच झूठ को लांघ कर जो मुँह से निकलता था बोल जाती थी, यह बात किसी से नहीं छिपी थी। सरोजिनी ने कुंठित होकर कहा, मैं अभी आती हूँ माँ। लेकिन माँ का क्रोध इससे भी शांत नहीं हुआ। उन्होंने कहा, आकर ही मुझे क्या निहाल कर दोगी? सत्रह अठारह साल की हो गई, अब तक थोड़ा सा भात पकाना भी नहीं आता। मैं भी गरीब घर की लड़की नहीं थी बेटी, लेकिन उसी उम्र से गृहस्थी चलाती आ रही हूँ। जिस घर में धर्म कर्म नहीं, उस घर में लड़के लड़कियों को पैदा करना ही व्यर्थ है। इस कठोर मंतव्य को कड़े स्वर से व्यक्त करके जगतारिणी मुँह झुकाकर स्वयं ही रसोई घर में चली गई। एकाएक अपने भाई की बीमारी का तार पाकर जगतारिणी को शीघ्रता से शांतिपुर जाना पड़ा था, इसलिए उस समय सतीश के सामने प्रस्ताव रखने का उन्हें अवसर नहीं मिला। आज उसे अच्छी तरह खिला पिलाकर बात चलाएँगी। मनी मन संकल्प करके सवेरे उठने के साथ ही उन्होंने मुनीम को निमंत्रण दे आने को भेज दिया था। इसी बीच यह ऐसी घटना हो गई जिसको किसी ने सोचा भी नहीं था, जिसका आना सबसे अधिक अप्रीतिकर है। एकाएक वही शशांक मोहन सवेरे की ट्रेन से आ पहुँचे हैं। सुनकर जगतारिणी के क्रोध का ठिकाना न रहा। मनुष्य की अत्यंत ईर्ष्यालु वस्तु के एकाएक व्यग्राघात हो जाने से उसके संदेह का ठिकाना नहीं रहता। इसलिए उसी समय एकाएक सरोजिनी को बाहर आते देखकर उनके समूचे शरीर में विष की ज्वाला फैल गई।
और यह विचार उत्पन्न हो गया कि शशांक के इस अचानक लौट आने में संभवतः इस अभागिनी लड़की का भी कोई हाथ है। बैरिस्टर लड़के पर तो वह किसी दिन भी पूर्ण विश्वास न कर सकी थी। वास्तव में उनको दोष भी नहीं दिया जा सकता। उनके हिंदू आचार भ्रष्ट लड़के लड़की सतीश की आचार परायणता को प्रेम की दृष्टि से भी देख सकते हैं, इस बात को वे अपने हृदय में ग्रहण ही नहीं कर सकती थी। लड़की को कड़ी बातें सुनाकर वह रसोई में चली गई और दासी को रसोई की तैयारी ठीक करने का आदेश देकर स्नान करने चली गई। लेकिन एक घंटे के बाद लौट आने पर लड़की की ओर देखकर माता के नेत्र शीतल हो गए। इसी बीच झटपट स्नान करके रेशमी साड़ी पहनकर वह माँ के रसोई में चली गई थी और हंसिए से तरकारी काट रही थी। पास ही बैठी हुई दासी उसे बताती जा रही थी। जगतारिणी ने चुपचाप क्षण भर निहार कर कहा, हिंदू की लड़की किसी भी पोशाक में अच्छी नहीं लगती। तुझे आज इस तरह देखकर मुझे इस बात का पता चल गया बेटी। तेरे ओर देखकर इतनी खुशी मुझे किसी दिन भी नहीं हुई थी। सरोजिनी लज्जा से सिर झुकाकर काम करने लगी। माँ उसी को ताने सुनाकर कहने लगी, मैं सब समझती हूँ बेटी, सब समझती हूँ। चाहे वह जितनी ही परीक्षाएँ क्यों न पास करे, मैं उसे बंदर के अतिरिक्त और कुछ नहीं कहती। और जिसका संकेत पाकर वह फिर निर्लज्ज की तरह यहाँ आ जाए, मेरे जीवित रहते यह बात न होगी, यह मैं शपथ खाकर कह देती हूँ बेटी। थोड़ी देर चुप रहकर उन्होंने फिर कहा, ज्योतिष कहता है कि लड़कपन में जिसको जैसी शिक्षा मिलती रहती है, उसके मन का खिंचाव उसी ओर हो जाता है। दिन रात हैट कोट पहने रहने से वह पसंद आ जाएगा। यह बात किस शास्त्र में लिखी है बेटी? तैयारी पूरी करके जगतारिणी रसोई बनाने बैठी और एक बार और बोली, मेरी मनोकामना भगवान जिस दिन पूरी कर दें तो तू देख लेना बेटी, उससे तेरा भला ही होगा। सरोजिनी सिर झुकाए माँ की मनोकामना क्या है, स्पष्ट रूप से सुन लेने की आशा से कान खोले रही, लेकिन जगतारिणी ने फिर उस बात को खोलकर नहीं बताया। अपने मन से वह रसोई पकाने लगी। वे चुपचाप मन ही मन क्या आलोचना करने लगी, सरोजिनी यह समझ गई। और हैट कोट के विषय में जिस लज्जाजनक अपवाद का संकेत करके उन्होंने उसको बार बार चोट पहुंचाई, उसका प्रतिवाद करना भी ठीक नहीं था। लेकिन अत्यंत असहिष्णु स्वभाव वाली जगतारिणी को कोई भी बात अंत तक नहीं सुनाई जा सकती, यह सोचकर वह चुपचाप बैठी रही। दिन के लगभग दस बजे कुछ हल्ला गुल्ला सुनाई पड़ा। मुनीम जी कहीं से खोज कर एक बहुत बड़ी रोहू मछली ले आए थे। जगतारिणी ने रसोई से झाँक कर मछली देखी तो प्रसन्न होकर कहा, वाह, यह तो बड़ी है, लेकिन सरोजिनी ने कहा, सतीश बाबू के आने में देर है माँ, अभी दस नहीं बजे हैं। जगतारिणी ने कहा, बजने बजाने की बात नहीं है बेटी, आज तो मेरी एकादशी है, मैं मछली छुऊँगी नहीं। सोचती हूँ कि तुम्हारा ब्राह्मण रसोईया इसे पका सकेगा या नहीं। अच्छा देख तो एलोकेशी, उस घर की रसोई कहाँ तक बन चुकी है? दासी के बाहर जाते ही सरोजिनी ने लज्जित मुँह होकर धीरे से कहा, तुम बताती रहोगी तो मैं क्या न बना सकूँगी? जगतारिणी ने आश्चर्य भरे मुँह से कहा, तू बना सकेगी? बना सकूँगी माँ, तुम केवल बतला तो दो। दासी ठिठक कर खड़ी हो गई। ऐसी सुंदर बड़ी रोहू मछली के अनजान हाथ में पड़ जाने की आशंका से वह डर गई। बोली, यह कैसे होगा माँ? बाहरी आदमी खाने वाले हैं। जगतारिणी ने कुछ देर सोचकर कहा, इससे क्या? मेरा सतीश कोई बाहरी तो नहीं है, वह तो मेरे घर का ही लड़का है। तू मुँह बाएँ खड़ी मत रह लोकेशी, उस घर के चूल्हे को अच्छी तरह लीप कर मछली काटना। तू भी एक काम कर बेटी, रेशमी साड़ी पहने रहने से तो सुविधा न होगी। अच्छा रहने दे, अपना आंचल अच्छी तरह से कमर में लपेट ले। फिर हंसकर उन्होंने कहा, आज मछली पकाने से ही तेरे इस विद्या का श्री गणेश हो जाए। मैं आशीर्वाद देती हूँ, आज के दिन तो सदा ही मछली पकाया करे। इस आशीर्वाद से सरोजिनी ने अपना मुँह और भी नीचे झुका लिया। एक घंटे के बाद ज्योतिष किसी काम से माँ के पास आया। रसोई घर के दरवाजे के निकट खड़ा होकर अत्यंत आश्चर्य से अवाक हो गया। ध्यान से देखकर उसने कहा, वह कौन रसोई बना रहा है माँ? सरोजनी है क्या? माँ ने हंसकर कहा, देख तो, पहचान नहीं सकता क्या? पहचान न सकने की बात नहीं है माँ, लेकिन वह क्या सचमुच ही रसोई बना रही है या गर्दन में ढोल बांधकर बैठी हुई है? माँ ने इस गूढ़ बात का संकेत करके कहा, हिंदू की लड़की को क्या सीखने की आवश्यकता पड़ती है रे? वह बात तो हम लोग जन्म से ही सीखी रहती हैं। लेकिन लेकिन क्या माँ? लड़के को तनिक आड़ में ले जाकर जगतारिणी ने कहा, लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि यदि सतीश सुन लेगा तो वो उसके हाथ की बनाई रसोई खाएगा या नहीं। ज्योतिष के हंस उठते ही सरोजिनी ने मुँह ऊपर उठाकर देखा। ज्योतिष ने कहा, माँ तुम क्या सतीश को मनु या पीरों की श्रेणी में रखती हो? माँ ने कहा, तुम लोगों से तो अच्छा ही है। ज्योतिष ने कहा, अच्छा क्या है, सुनो तो। सरोजनी जाकर दाल भात पकाकर दे आई थी, तभी तो उस रात को उसे भोजन मिला था, नहीं तो उपवास ही करना पड़ता। या क्या जानती हो?
माँ ने गदगद होकर आश्चर्य से पूछा, कब रे? ज्योतिष ने उस रात की सारी घटना वर्णन करके सुना दी। सुनकर आनंद से विह्वल होकर अभिमान के स्वर से उन्होंने लड़की से कहा, धन्य है तू बेटी, मैं तभी से सोच में पड़ी मरी जा रही हूँ और तू है कि चुप है? ज्योतिष ने हंसकर कहा, वह भी कैसे जान पाएगी माँ कि तुम क्या बात मन में सोच सोच कर मरी जा रही हो। लेकिन उस दिन तो मैं नहीं खा सका था। आज खाकर देखता हूँ कि जन्म लेने के साथ ही यह कौन सी रसोई बनाना सीख चुकी। यह कहकर हँसते हँसते वह बाहर चला गया। जगतारिणी ने लड़की के लज्जा से झुके हुए मुख की ओर देखकर कहा, लज्जा की क्या बात है बेटी? अपने ही लोगों को रसोई बनाकर खिलाओगी, इससे बढ़कर सौभाग्य की बात किसी लड़की के लिए और क्या हो सकती है? चलो, मैं तब तक पूजा करके आती हूँ। यह कहकर वह थोड़ी देर के लिए बाहर चली गई। इसके बाद सारा दिन बीत गया, लेकिन सतीश दिखाई न पड़ा। न आने का कारण भी किसी ने आकर नहीं बताया। सारा दिन छटपटाकर जगतारिणी ने संध्या के बाद ज्योतिष को बुलाकर कहा, अवश्य ही वह किसी झंझट में पड़ गया है। तुमने किसी को खबर लेने के लिए भेज नहीं दिया? ज्योतिष ने लापरवाही के साथ उत्तर दिया, उतनी दूर मैं किसको भेजने जाऊँ माँ? जगतारिणी ने आश्चर्य में पड़कर कहा, क्यों? क्या दरबान एक बार नहीं जा सकता था? आवश्यकता क्या है माँ? या तो क्या कह रहा है ज्योतिष? उसकी तबीयत खराब हो गई या नहीं, या खबर लेने की भी क्या आवश्यकता नहीं है? क्या आवश्यकता है? वह हमारा आत्मीय भी नहीं, मित्र भी नहीं। उसके लिए चिंतित होकर मरते रहने में मैं कोई आवश्यकता नहीं देखता। यह कहकर ज्योतिष बाहर चला गया। केवल इसी थोड़े से समय में सतीश अब उनका कोई नहीं है। उनके मुँह पर लड़के का वह उत्तर जगतारिणी को दुखद स्वप्न की भांति जान पड़ा। वह वहीं खड़ी रही। थोड़ी ही देर में उपवास से निर्बल हुए मस्तिष्क में कितनी ही प्रकार की विचारधाराएँ घूम गई, इसे वह भली प्रकार समझ भी न सकी। चुपचाप ऊपर जाकर अपने बिछौने पर लेट जाने पर जगतारिणी ने सरोजनी को अपने पास बुलाया और उसके मुख की ओर देखते हुए वह और भी डर गई। थोड़ी देर तक मौन रखकर उन्होंने कहा, सरोजनी, सतीश क्यों नहीं आया, तू जानती है? सरोजिनी ने कहा, नहीं। लड़की के इस अत्यंत संक्षिप्त उत्तर से जगतारिणी उठ बैठी और बोली, नहीं, यदि तुम जानती ही नहीं तो आदमी भेजकर जान लेने में क्या हुआ था? यह भी कहने की बात थी। सरोजिनी ने मधुर कंठ से कहा, भैया का कहना है कि आदमी भेजने की आवश्यकता नहीं है। क्यों नहीं है? यह बात मैं जानना चाहती हूँ। जाओ, अभी तुरंत दरबान को भेज दो कि जाकर उसकी खबर लेकर आए। वह तो नहीं है माँ, भैया ने उसे उपेन बाबू के पास तार देने के लिए भेज दिया है। उपेन बाबू को? एकाएक उनके पास तार क्यों भेजना पड़ा?
मैं यह बातें नहीं जानती माँ, तुम भैया से ही पूछ लो ना। यह कहकर सरोजिनी माँ की एक प्रकार से उपेक्षा करके चली गई। अब जगतारिणी को एकाएक लगा कि सतीश को अवश्य ही इसके बीच में मना कर दिया गया है। इसका क्या कारण है यह बात भी उन्हें कोई बताना नहीं चाहता। यह सच है, पर कोई विशेष कारण है इसमें कोई संदेह नहीं। और इस भीषण अनिष्ट का मूल वही शशांक मोहन है और इस दुर्भिसंधि को लेकर वह फिर आया है, इसमें भी उन्हें कोई संदेह नहीं रहा। लेकिन कारण चाहे जितना भी भयानक क्यों न हो, उनके स्वयं उपस्थित रहने की दशा में भी लड़के और लड़की ने उनकी अनुमति के बिना सतीश को मना कर दिया। यह विचार मन में आते ही उनका चित्त क्रोध से परिपूर्ण हो उठा। उसी क्षण उन्होंने एलोकेशी को ज्योतिष को बुलाने के लिए ले भेजा। इसके आने पर उन्होंने पूछा, तूने सतीश को इस मकान में आने के लिए मना कर दिया है? ज्योतिष ने आश्चर्य में पड़कर कहा, नहीं, यह तुमसे किसने कहा? उपेन के पास तूने सतीश के विषय में कोई तार भेजा है? हाँ। क्या किया है सतीश ने? ज्योतिष तनिक चुप रहकर बोल उठा, जो काम किया है यदि वह सच हो तो उस दशा में उसका हम लोगों के साथ अब कोई भी संबंध नहीं रह सकता। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।